तो ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं फॉलिंग मिस्टिक गॉड का न्यू एपिसोड लेके आ चुका हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। और हमारा एपिसोड वहीं पर से शुरू होता है जहाँ पर हम देखते हैं कि वो तीनों बंदे येचिन पर अटैक कर रहे थे और येचिन उन लोग का अटैक रोकते जा रहा था। लेकिन हाँ, यहाँ पर गौर करने की बात यह थी कि येचिन उतना भी पावरफुल नहीं नज़र आ रहा था उन तीनों को सामने, क्योंकि वो तीनों बंदे कॉम्प्रिहेंशन लेवल पर पहुँच चुके थे और येचिन भी कॉम्प्रिहेंशन लेवल पर था, लेकिन वह एक था और सामने तीन। इसलिए हम देख रहे थे कि येचिन जो है हार रहा था। तभी येचिन अपने मन में सोचता है कि इन लोग तीनों बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीक़ा से एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं, तो मेरे लिए मुश्किल हो सकता है ऐसे फाइट करना, तो मुझे कोई और तरीका खोजना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही एक बंदा अटैक करके पीछे हटता है दूसरा बंदा अटैक कर देता है, तो मुझे टाइम नहीं मिल रहा है अटैक करने का। और वो बहुत ज़्यादा टेंशन में था। तभी हम देखते हैं कि वो तीनों बंदे उसको जो है घेर लेते हैं। तभी वो वहाँ पर फीसिया को बुलाता है। ये चिन जो है फीसिया से बोलता है कि देखो मेरे पास जितना भी पॉइंट बचा हुआ है उन सब का पॉइंट का यूज़ करके तुम मेरा स्पिरिचुअल पावर इंक्रीज़ कर दो। तो ये बात सुनकर फीसिया जरा सा भी टाइम वेस्ट नहीं करती है और ये चिन का स्पिरिचुअल पावर इंक्रीज़ कर देती है। तो हम देखते हैं कि उसका स्पिरिचुअल पावर इतना इंक्रीज़ होने के कारण वो तीनों बंदे हैरान रह जाते हैं, क्योंकि उन लोग को समझ में नहीं आ रहा था कि जो बंदा कुछ देर पहले इतना कमज़ोर दिखाई पड़ रहा था उसको बॉडी से अचानक से इतना ज़्यादा पावरफुल एनर्जी कैसे महसूस हो रहा है। तब लेकिन उन लोग हार मानने को तैयार नहीं था और एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके उन लोग तीनों फिर से अटैक कर देता है येचिन पर। लेकिन हम देखते हैं कि येचिन का पावर इंक्रीज होने के कारण वो जो है उन लोग पर भारी पड़ रहा था और वो जो है उन लोग पर स्नेक का यूज़ करके जो कि फायर एंड आइस एट्रीब्यूट के थे उनकी मदद से उन लोग पर अटैक करता है और उन लोग तीनों को घायल कर देता है। सियाओ को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा बेशरम था सही में। वो जो है अपने मास्टर का ग्रेव के लिए एक लकड़ी में उसका नाम लिख रहा था। तभी वो जो है उस लकड़ी को फेंक देता है। तभी हम देखते हैं कि उन लोग तीनों बहुत ज़्यादा हैरान हो गया था और उन लोग तीनों पर तीनों के पास बस एक ही अटैक बचा था करने के लिए, जो कि उन लोग तीनों को एक साथ करना था। तो उन लोग जो है अपना फाइनल अटैक जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल नज़र आ रहा था देखने में, उसको परफॉर्म करने के लिए तैयार हो जाता है और येचिन की तरफ बढ़ने लगता है पूरा ताकत का यूज़ करके। और फिर तभी वो लोग तीनों अचानक से येचिन के पैर के सामने आके घुटनों पर बैठ जाता है, यानी कि उन लोग का माफ़ी मांगना ही अगला आखिरी स्टेप था। तभी वो ये सब चीज़ देख कर येचिन भी हैरान था और बोलता है कि आखिर में तुम लोग कर क्या रहे हो गधे। तो ये बात सुनकर उन लोग तीनों बोलते हैं कि देखिए, जब हम लोग को लगता है कि हम लोग जो है सामने वाले से नहीं जीत सकते हैं तो उस केस में हम लोग इस चीज़ को परफॉर्म करते हैं और हम लोग जो है इस चीज़ को बहुत ज़्यादा साल से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं, इसलिए यह बहुत ज़्यादा परफेक्ट हो चुका है। तभी ये उन लोग को बोलता है कि हाँ यह परफेक्ट तो था और वो बहुत ज़्यादा हैरान था। तभी वो बोलता है कि तुम्हारे पास जितना भी सामान है, जितना भी चीज़ है, वो सब चीज़ मुझे दे दो। तो उन लोग तीनों में से एक बंदा बोलता है कि आप क्या बात कर रहे हैं, अगर हम लोग इतना ही अमीर रहते हैं तो हम लोग चोरी क्यों करते हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर रिएक्शन का स्पिरिचुअल स्नेक था, वो अपीयर हो जाता है और वहाँ पर अचानक से आ जाता है और हम देखते हैं कि वो स्नेक जो है उनकी तरफ बढ़ने लगता है। तो इस चीज़ को देखकर उन लोग डर जाता है क्योंकि येचन बोल रहा था कि ये स्नेक बहुत ज़्यादा पॉइजनस है, लेकिन हाँ उसका हर उस स्नेक का हरकत से लग ना रहा था ऐसा। तभी हम देखते हैं कि वो स्नेक जो है एक बोन को खाने लगता है। तभी हम देखते हैं कि येचन का स्नेक जो है उस बोन को खा जाता है। तो येचन पूछता है कि आखिर में यह बोन क्या चीज़ का था, तो बंदा बोलता है कि मुझे नहीं पता, यह स्ट्रॉन्ग था तो मैंने इसको अपने वेपन के रूप में यूज़ करना शुरू कर दिया था। और फिर तभी हमारा सीन चेंज होता है। हम देखते हैं सीनियर चैंग का ग्रैंडफादर था, वो जो है उस ब्लैक स्टोन सिटी में वो आ चुका था और उस सारे एक्सटर्मिनेशन क्लैन के हाउसेस को डिस्ट्रॉय करने लगता है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर लिंगर भी मौजूद थी। तभी वो लिंगर से पूछता है कि तुम मुझे बताओ आखिर में यहाँ पर हुआ तो हुआ क्या और मेरे बेटे को किसने मारा और यहाँ पर कोई बंदा मौजूद क्यों नहीं है। तो ये बात सुनकर लिंगर बोलती है कि मैं यहाँ पर जितने भी मेंबर थे एक्सटर्मिनेशन क्लैन के उन सब का रिपोर्ट लेके वापस जा रही थी मेन हॉल में, ताकि मैं जो है वहाँ पर रिपोर्ट कर सकूँ सेक्ट लीडर को। लेकिन मुझे पता नहीं है कि सीनियर चैंग यहाँ पर क्यों आ गए, वो भी किसी को बताए भी ना, और उनके साथ यह कांड हो गया और इसमें जो है मुझे बिल्कुल भी पता नहीं है कि यहाँ पर क्या हुआ था। हम देखते हैं कि जो लिंगर थी वो जो है सीनियर चैंग को इसके लिए ब्लेम कर रही थी क्योंकि वो जब बिना किसी को बताए हुए लिंगर का पीछा करते हुए यहाँ पर आ गए। लेकिन यह चीज़ जो है उसके ग्रैंडफादर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है और वो जो है सीनियर लिंगर को आसमान में उठा देता है और बोलता है कि मुझे लगता है कि यह सब चीज़ तुम्हारे कारण ही हुआ है यहाँ पर। तो ये बात सुनकर लिंगर बोलती है कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, अगर आपको ऐसा लगता है सेक्ट लीडर से बोलूँगी कि वो जब वो मुझे पनिशमेंट दे और उन, मैं उनको यह भी बता दूँगी कि जो सीनियर चैंग थे वो जब बिना मतलब के मेरा पीछा करते हुए यहाँ पर चुप छुपाते हुए यहाँ पर आ गए। तो ये बात सुनकर उसके फादर को गुस्सा आ जाता है और उसको बोलता है कि आखिर में तुम्हारा हिम्मत भी कैसे हुआ, तुम मुझे फ्रेम करो, और वो जो है उसको दूर फेंक देता है। तभी हमारा सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि जो कि ये चिन और सियाओ जो है एक जगह पर आ गए थे जहाँ पर उन लोग को एक नाव की मदद से आगे, आगे का रास्ता ट्रैवल करना था। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो जो है सियाओ को बोलता है कि तुम जाके नाव का बंदोबस्त करो, मैं जब वाइन पीता हूँ। तभी ये चिन वहाँ पर वाइन पी रहा था कि तभी वहाँ पर सियाओ आ जाता है और वो भी जो है जल्दी जल्दी में एक कप वाइन पी लेता है, जिसके कारण वो बेहोश हो जाता है। तभी येचिन जो है उस वाइन शॉप के ओनर को पैसा देते हुए बोलता है कि सिया इस बच्चे का ख्याल रखना। तभी येचिन बोलता है कि आखिर में यह क्या मुसीबत है, मैंने सोचा था कि यह मेरा मदद करेगा, ये तो और मेरा मुसीबत बढ़ा रहा है। तभी हम देखते हैं कि येचिन जो है एक नाव के पास जाता है जहाँ पर उसको कुछ लड़कियाँ भी दिखाई पड़ती है और इन लोगों का रोल हम लोग को आगे के एपिसोड में दिखाई पड़ेगा। तभी वो जो एक बंदे से पूछता है कि क्या यहाँ पर कोई नाव है, तो बंदा बोलता है कि नाव तो था लेकिन उसके जितने भी रूम थे वो सब बुक किए गए हैं, तो आपको रूम नहीं मिलेगा। तो वो जो उनसे उसको कुछ घंटे का वेट करने के लिए बोलता है ताकि न्यू नया शिप यहाँ पर आ सके ट्रैवल करने के लिए। तो ये जन उसको पैसा दे देता है, बोलता है कि मेरे लिए बुक कर देना रूम। तो वो बंदा बोलता है कि ठीक है। और फिर तभी हम देखते हैं कि ये जन जो है एक मेडिसिन शॉप में पहुंच गया था जहां पर वो बहुत ज़्यादा हर्ब्स को ले रहा था और तभी उसका नज़र फर्नेस पर पड़ता है तो उसको याद आता है कि मैंने हर्ब्स तो ले लिया लेकिन उन लोग को रिफाइन करने के लिए फर्नेस भी तो चाहिए। तो वो एक फर्नेस भी ले लेता है और उन सारे चीज़ को अपने पोच के अंदर रखते हुए वहाँ से जाने लगता है। लेकिन तभी वो देखता है कि तीन लड़के एक लड़की को बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहे हैं, उसको जो है तंग कर रहे हैं। तो यह चीज़ को देखकर ये चीज़ को बिल्कुल भी सहन नहीं होता है और वो जो है उन तीनों बंदों को सबक सिखा देता है और वो लड़की को बोलता है कि तुम जा सकती हो। तो वो लड़की बोलती है कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और येचिन भी वहाँ से जाने लगता है। लेकिन हम देखते हैं कि वो लड़की वाकई में अजीब थी क्योंकि जैसे ही येचिन पीछे मुड़ता है वो उसका बुराई करने लगती है कि मैं तुमसे कभी भी मिलना नहीं चाहती हूँ, तुम बहुत ज़्यादा पागल हो। तभी हम देखते हैं कि अब फिर से भी आ गया था तो और वो रोने लगता है क्योंकि उसको लगा था कि येचिन उसको यहीं पर छोड़ देगा। तभी येचिन उसको बोलता है कि जाके अपना कपड़ा चेंज कर लो और उसको नहाने के लिए भी बोलता है। तभी हमारा सीन चेंज होता है जहाँ पर हम देखते हैं कि वो लड़की अपने अपने क्लैन मेंबर को ही खोज रही थी, लेकिन उसको कौन बताए कि उसके क्लैन मेंबर उसको छोड़ के चले गए हैं क्योंकि वो बहुत समय से नहीं मिल रही थी। और ये जो है सेक्ट लीडर है, ठीक है, जैसे ये छोटी सी बच्ची सेक्ट लीडर है और ये क्लैन जो है एक्सटर्मिनेशन क्लैन से भी हाई लेवल का क्लैन है, टॉप फोर क्लैन में आता है इसका क्लैन। तभी हम देखते हैं कि ये चिन जो है वहाँ पर पहुँच गया था फिर सियाव के साथ और उन लोग जो है एक शिप के अंदर चले जाते हैं जहाँ पर वो बंदा उन लोग को एक रूम दिखाता है जो कि बहुत ज़्यादा कचरा था, लेकिन हाँ ठीक ठाक था कि वो शिप जो है चलने लगता है। तो सियाव बोलता है कि मैं बाहर जा रहा हूँ और इसी के साथ हमारा एपिसोड यहीं ख़त्म होता है।